हेलो एवरीवन, आज हम स्टार्ट कर रहे हैं क्लास सिक्स की आपकी एसएसटी की worksheet नंबर 19। डेट है आपकी फोर्थ दिसंबर 2020। आज की worksheet आपके पाठ्यपुस्तक हमारे अतीत भाग एक के अध्याय सात नए प्रश्न और नए विचार से ली गई है, जिसमें आज हम बुद्ध की कहानी पढ़ेंगे। बौद्ध धर्म के संस्थापक सिद्धार्थ थे, जिन्हें गौतम के नाम से भी जाना जाता है। तो बौद्ध धर्म की जिसने स्थापना की थी वो थे सिद्धार्थ, जिन्हें हम गौतम भी कहते हैं। उनका जन्म 2500 वर्ष पहले हुआ था। युवावस्था में ही ज्ञान की खोज में उन्होंने घरों, घर के सुखों को छोड़ दिया और अनेक वर्षों तक भ्रमण करते रहे। तो बहुत ही छोटी उम्र में ही उन्होंने अपना घर छोड़ दिया था ज्ञान की प्राप्ति के लिए और कई वर्षों तक वो भ्रमण करते रहे, जंगलों में घूमते रहे। उन्होंने बोध गया, जो कि बिहार में है, एक पीपल के नीचे कई दिनों तक तपस्या की। बिहार में एक पीपल का पेड़ था बोध गया में, वहाँ पर बैठ के उन्होंने कई दिनों तक तपस्या की थी और अंततः उन्हें ज्ञान प्राप्त हुआ। इसके बाद वह बुद्ध के रूप में जाने गए। जब उन्हें ज्ञान की प्राप्ति हो गई तो उसके बाद वो बुद्ध के रूप में जाने जाते थे। यहाँ से वह सारनाथ, जो कि वाराणसी के निकट है, सारनाथ गए, जहाँ उन्होंने पहली बार उपदेश दिया। तो अपना पहला उपदेश बुद्ध ने सारनाथ में दिया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। कुशीनारा उत्तर प्रदेश में जो है, वहाँ में में मृत्यु से पहले का शेष जीवन, यानी मरने से पहले का उनका जो शेष जीवन था, उन्होंने कुशीनारा में बिताया था। ठीक है, वहाँ पर उन्होंने लोगों को शिक्षा देने में व्यतीत किया। उसके बाद दिया गया है कि बुद्ध ने शिक्षा दी कि यह जीवन कष्टों और दुखों से भरा है, ऐसा हमारी इच्छाओं और लालसाओं के कारण होता है। तो बुद्ध कहते थे कि हमारा जो जीवन है वो दुखों और कष्टों से भरा है और उसका एकमात्र रीज़न है हमारी इच्छाएँ और हमारी लालसाएँ। हम इतना ज़्यादा लालच करते हैं कि हमें ये भी मिल जाए, वो भी मिल जाए, और जब वो उम्मीदें हमारी पूरी नहीं होती हैं तो हम दुख और कष्ट से भर जाते हैं। तो अगर हम आत्मसंयम कर लें, अब खुद के ऊपर कंट्रोल कर ले, तो हमारा जो जीवन है वो सुखों से भर जाएगा। उनके अनुसार आत्म संयम अपनाकर ही ऐसी लालसाओं से मुक्ति पा सकते हैं। वो कहते हैं कि हमें खुद को कंट्रोल करना चाहिए, बहुत ज़्यादा लालच करना या बहुत ज़्यादा इच्छा रखना हमारे लिए अच्छा नहीं होता। उन्होंने लोगों को दयालु होने तथा मनुष्य के साथ जानवरों के आदर करने की शिक्षा दी। तो वो कहते थे कि हमें दयालु बनना चाहिए, ना सिर्फ मनुष्य के साथ बल्कि छोटे-छोटे भी जो जीव होते हैं उनके लिए भी हमें अपने मन में दया रखनी चाहिए। बुद्ध ने अपनी शिक्षा सामान्य लोगों की प्राकृतिक भाषा में दी। तो उनकी जो शिक्षा थी वो प्राकृतिक भाषा में थी और इससे सामान्य लोग भी उनके संदेश समझ को समझ सके। जो भी वो शिक्षाएं देते थे बहुत ही नॉर्मल लैंग्वेज में देते थे, बिल्कुल प्राकृतिक भाषा में, ताकि आम लोग भी उसे आसानी से समझ सकें। ठीक है, फिर आपके क्वेश्चन आंसर दिए गए हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका कि बुद्ध ने पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो सारनाथ में दिया था, जो कि आपके वाराणसी के निकट है। सेकंड क्वेश्चन है आपका, बुद्ध ने प्राकृतिक भाषा में शिक्षा क्यों दी थी? तो बुद्ध ने प्राकृतिक भाषा में शिक्षा दी थी ताकि सामान्य लोग भी उनके संदेश को समझ सके। तो जाकि सामान्य लोग जो थे वहाँ के, वो लोग भी समझ सके, इसीलिए उन्होंने प्राकृतिक भाषा में शिक्षा दी थी।
थर्ड क्वेश्चन है आपका, बुद्ध के किस उद्देश्य को आप अपने जीवन में अपनाना चाहेंगे और क्यों? तो बुद्ध का आत्मसंयम का उपदेश अपनाना चाहेंगे क्योंकि हमारी इच्छा और लालसा ही हमारे दुखों का कारण है। यदि हम लालच का त्याग करके आत्मसंयम कर ले तो सभी दुख खत्म हो जाएंगे। तो हमें आत्मसंयम रखना चाहिए। उनका ये उपदेश बहुत अच्छा है कि अगर हम अपनी इच्छाओं और लालसाओं पे कंट्रोल कर ले तो हमारे सारे दुख खत्म हो जाएंगे। ठीक है।